घने जंगल के उचे पेड़ पे कववा रहा करता था और उसने अभी अभी दो अंडे भी दिये थे पेड़ के बगल में ही एक बहुत ही जहरीले सांप का भी घड़ था एक दिन कववा अपने अंडो को अकेला छोड़के खाने की तलास में निकल जाता है अंडो को अकेला देखके साप बिना देरी की हुए पेंड पे चड़ जाता है और दोनों अंडो को फटाक से खा लेता है कोवा जब घर लोड़ता है तो वो देखता है कि उसके घोसले में एक भी अंडा नहीं है वो देखता है कि डाल पे साप लटक रहा होता है और वह समझ जाता है कि उसके अंडे साप नहीं खाए है कौवा साप को मज़ा चकाने के लिए अपने दोस्त लोमडी के पास जाता है लोमडी उसे आइडिया बताता है कि पासी के तालाब में रानी नहा रही है जिनका हार किनारे पे रखा है तुम उसे उठाके उड़ जाना, इसे की सिपाई तुमारे पीछे पड़ जाएंगे, और तुम वो हार साप के बिल में फेक देना, साप जैसे ही बाहर निकलेगा सैनिक उसकी पिटाई करेंगे, और रानी का हार लेके चले जाएंगे, और साप वहां से बिल छोड़के चला जाता है, वैसे क्या तुमें साप से डर लगता है, कमेंट करकी जरूर बताना